महाराष्ट में रवीवार को एक बड़ा राजनितिक उलट फेर हुआ शरत पवार के भतीजे और विपक्ष के नेता अजित पवार महाराष्ट की सरकार में शामिल हो गए वे अपने कुछ समर्थक विदायकों के साथ राजबहवन पोचे और मंतरी पत की शपत ली उन्हें राजजी का डिप्टी सीएम बनाया गया है इस औरान सीएम एकनाज शिंदे और डिप्टी सीएम देवेंद फंडविस मोजूद थे रिपोर्स के मुताबिक एनसीपी के नो विदायक मंतरी पत की शपत लेंगे इनमें पवार के अलावा चगन भुजबल, धनचे मुंडे, अनिल पाटिल, दिलिप वलसे पाटिल, धर्मराव अत्राम, सुनिल वलसाड, अधिती तटकरे और हसन मुश्रिफ शामिल है एक न्यूज एजनसी के मुताबिक अजित पवार के साथ राजबहुन गए कुछ विधायक, पतना में विपक्षी एकता बेठक के म्यंच साजा करने और राहूल गांदी के साथ सयोग करने के शरत पवार के एक तरफा फैसले से नाराज थे अजित पवार ने रविवार को मुंबई में अपने अधिकारिक आवास पर पार्टी के कुछ नेताओं और विधायकों के साथ मिटिंग की इसमें पार्टी की कारेकारी अध्यक्ष सूप्रिया सूले मोचुद थी अजित पवार के राजबहन पोशने के दोरान NCP चीफ शरत पवार पूड़े में थे उन्हें विधायकों की मीटिंग की जानकरी नहीं थी बाद में जब उन्हें इसका पता लगा तो बोले अजित पवार विपक्ष के नेता है तो विधायकों की बेठक बुलाने का उन्हें अधिकार है रिपोर्स की मताबिक अजित पवार शरत पवार से नाराथ चल रहे हैं पहली बार दो मई को जब शरत पवार ने NCP अध्यक्ष पत छोड़ा तो सब इस बात की संभावना थी कि अजित पवार को पार्टी की कमान सोपी जा सकती है जब पार्टी निताओं और समर्थकों ने शरत पवार की फैसले का विरोत किया तो अजित ने खुले आम कहा था कि इस विरोत से कुछ नहीं होगा पवार साहब अपना फैसला नहीं बदलेगे हाला कि चार दिन में ही पवार ने अपना इस्तिफा फॉपस ले लिया वे जब इस बात की जानकरी मीडिया को देने आए तो अजित पवार वहां मुझूद नहीं थे तब इस बात की चर्चा थी कि अजित शर्ट पवार के फैसले से नाराज है इसी के साथ बने रही है एशेलिस उडिया के साथ का निपाद